किसी भी फ़ोन को फास्ट चार्ज करने के लिए हमेशा 120 वाट वाला फास्ट चार्जर की ज़रूरत नहीं रहता है। आपके पास जो नॉर्मल चार्जर है उस चार्जर से भी अपने फ़ोन को आप फास्ट चार्ज कर सकते हो। बस कुछ सेटिंग्स को आपको इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा, तभी ये चीज़ जो है पॉसिबल हो सकता है, जो कि मैं आपको इस video में सब कुछ दिखा दूंगा, बस आपको फॉलो करना है। तो अभी से इस video पे एक लाइक कर दो और अगर आपने अभी तक technomind Ujjwal चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस अपलोड होती ही आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक आता है, इसके लिए आप अपने फ़ोन के अंदर जो अल्ट्रा बैटरी सेवर दिया गया है या फिर किसी किसी फ़ोन के अंदर सुपर पावर सेविंग मोड करके भी लिखा रहता है, उसे एनेबल करके अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाइए। इससे हमें फ़ायदा क्या मिलेगा, जब भी आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाएंगे तो भाई उसका जो बैकग्राउंड एक्टिविटीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगा। तो भाई डेफिनेटली आपका फ़ोन जो है पहले से बहुत ज़्यादा फास्ट चार्ज होने लगेगा। बट इसके बाद भी जो सेटिंग्स मैं आपको बताऊंगा उन सभी सेटिंग्स को भी आप इसके साथ अप्लाई कर दीजिएगा ताकि आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल सके एंड कम से कम टाइम में आपके फ़ोन में 100% चार्ज कंप्लीट हो जाए। अब सेकेंड जो ट्रिक आता है इसका आप काफ़ी अच्छे से ध्यान रखिएगा। हम लोग कभी कभार क्या करते हैं, जल्दबाजी में मोबाइल डाटा, ब्लूटूथ या फिर वाईफाई ऑन करके ही फ़ोन को चार्जिंग पे लगा देते हैं। ये सबसे बड़ा एक मिस्टेक है, आपको ये चीज़ कभी भी करना नहीं है। इसके वजह से आपको दो दिक्कतें हो सकता है। नंबर वन, आपका बैटरी बैकअप दिन के दिन बहुत ज़्यादा कम हो सकता है एंड आपके फ़ोन में जो चार्जिंग टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाला है। और इसे आप एक ही शब्दों में समझाया जाए तो भाई आपका बैटरी इससे ख़राब हो सकता है, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, ताकि आपके फ़ोन के अंदर कोई भी चार्जिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स ना आए एंड आप जो भी चार्जर यूज़ करते हो नॉर्मल वाला या फिर कोई और, उससे जल्द से जल्द आपका फ़ोन चार्ज हो पाए। अब थर्ड ट्रिक के लिए आप सिंपली सेटिंग ऑप्शन में जाइए, उसके बाद अबाउट फ़ोन में जाकर यूआई वर्जन या फिर एंड्रॉयड वर्जन के ऊपर, ज़्यादातर फ़ोन्स में तो आजकल यूआई वर्जन के ऊपर ही 7 से 8 बार टैप करना पड़ता है, तो आपका डेवलपर ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और डेवलपर ऑप्शन भी आजकल मोर सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग्स के अंदर ही रहता है, जो कि सेटिंग ऑप्शन के अंदर आपको ईजिली मिल जाएगा। तो सिंपली आप यहाँ से एडिशनल सेटिंग में जाकर डेवलपर ऑप्शन को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको एकदम लास्ट में जाना है, देन आप थोड़ा थोड़ा करके ऊपर करेंगे तो भाई आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आप टैप कीजिए एंड यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस कर दीजिए। देखिए इससे फ़ायदा क्या होता है, देखिए हम लोगों ने अल्ट्रा बैटरी सेवर को एनेबल किया है, उससे बैकग्राउंड एक्टिविटी कम हो जाता है, बट वो 100% कम नहीं होता है। बट ये जो सेटिंग हम लोगों ने अभी अभी अप्लाई किया है, इससे 100% आपका बैकग्राउंड एक्टिविटी कम हो जाएगा। और इस सेटिंग को अप्लाई करने के बाद आप नोटिस करके देखिएगा आपके फ़ोन के अंदर जो चार्जिंग टाइम था पहले, उससे काफ़ी कम टाइम में आपका फ़ोन 100% चार्ज हो जाएगा, जो कि आप खुद भी शायद देखकर हैरान हो जाओगे। तो आप बात कर लेते हैं एक टिप की, जो कि आपको डेफिनेटली भाई ट्राई करना चाहिए ताकि आपको मैक्सिमम इसका बेनिफिट मिले एंड आपका जो बैटरी बैकअप है चार्जिंग के बाद वो कम ना हो। हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं, देखिए कोई हमें थीम पसंद आ गया तो उसे तुरंत डाउनलोड करके अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई कर देते हैं, ये बिना देखे कि वो थीम हैवी वेट है या फिर नहीं।
अगर वो थीम साइज़ काफ़ी ज़्यादा है, वो थीम काफ़ी ज़्यादा हैवी वेट है, तो भाई आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उस वजह से भी आपके फ़ोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो सकता है एंड चार्जिंग के टाइम भी आपका फ़ोन काफ़ी स्लोली चार्ज होगा अगर आपने कोई भी हैवी वेट थीम को अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई कर रखा है। और मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, आपके फ़ोन के अंदर जो इन बिल्टेड थीम्स दिया गया है और उन सारे थीम्स का आप साइज़ देखिएगा एक से दो एम बी के अंदर होता है, ताकि बैटरी को कोई भी नुकसान ना पहुंचे। तो उन्हीं सभी थीम्स को आप अप्लाई कीजिए, यूज़ कीजिए, ताकि आपको चार्जिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स ज़्यादा फेस करना ना पड़े। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो अभी से इस वीडियो पे एक लाइक कर दो, कमेंट करके बता देना इससे आपका चार्जिंग टाइम कम हुआ या फिर नहीं। और अगर आपने अभी तक technomind Ujjwal चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस अपलोड होते ही आपके पास सबसे पहले फटाक से नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे अगले video में। और भाई लास्ट में मैं आपको बताना चाहूँगा, ये थोड़ा सा दिख गया था तो माफ़ कर देना, क्योंकि बातचीत करते करते मैंने नोटिस नहीं किया। तो चलिए बाय बाय।